Hello friends, welcome to my channel Anurag Yt edit. आज हम प्राविधिक कला के जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं, जो 10 नंबर के पूछे जाते हैं एग्जाम में, वो प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। आज जो प्रश्न रहेंगे वो रहेंगे Vidya publication book के, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजी के बड़े अक्षरों की ऊंचाई कितने खानों की होती है? ऑप्शन आ छः खाने, ऑप्शन बा सात खाने, ऑप्शन सा आठ खाने या ऑप्शन डा दस सात चार खाने के। तो जो अंग्रेजी के बड़े अक्षरों की ऊंचाई होती है, जब हम कोई भी चित्र तिरछे अक्षरों में ए बी सी डी इस टाइप से बनाते हैं, तो जब हम ऊंचाई इस प्रकार से रखते हैं तो ये इस तरह के बराबर खानों में सात रेखाएं इस प्रकार से खींचते हैं। तो जो खाने रखे जाते हैं वो सात खाने रखे जाते हैं। राइट आंसर है बी, सात खाने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी अक्षर यम और डब्ल्यू की चौड़ाई कितने खानों की होती है? ऑप्शन आ तीन खाने, ऑप्शन बी है चार खाने, ऑप्शन सी पाँच खाने या ऑप्शन डी छः खाने। जो अक्षर यम और डब्ल्यू की चौड़ाई होती है वो पाँच खानों में होती है। जब हम इस प्रकार से डब्ल्यू या यम बनाएंगे, यम का निर्माण जब हम इस प्रकार से करते हैं यहाँ पे, तो जो इसकी चौड़ाई रखते हैं वो पांच अक्षरों में इस प्रकार से रखा जाता है, पांच खानों में। जो ए बी सी डी और भी अक्षर होते हैं ये चार खानों में होते हैं। आई जो होता है वो एक खाने में होता है, यम और डब्ल्यू जो होते हैं ये पांच खानों में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, प्रत्येक दो अक्षरों के बीच कितने खानों को रिक्त स्थान छोड़ते हैं? जब हम तिरछे अक्षरों में ए बी सी इस प्रकार से लिखते हैं तो जब जो अक्षर खाने छोड़े जाते हैं वो एक खाना बीच में एक गैपिंग रखते हैं, उसके बाद दूसरा अक्षर लिखते हैं। जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, तिरछे अक्षरों में वाक्य लिखते समय अक्षरों को झुकाव कितने अंश का होता है? तिरछे अक्षर लिखते समय जो अक्षरों का झुकाव होता है वो होता है पचहत्तर अंश। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्षर जे की रचना किस अनुपात में करते हैं? जब हम अक्षर जे बनाएंगे इस प्रकार से, तो जो इसकी चौड़ाई रहती है वो तीन खाने रहती है और ऊंचाई में इसके सात खाने रखे जाते हैं, सात खाने। और जो अक्षर जे बनेगा वो इस प्रकार से बनता है, अर्थात सात रेशियो तीन में अक्षर जे बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, म्यूजिक शब्द की रचना करने हेतु कुल खानों का अनुपात क्या है? जब म्यूजिक शब्द की हम रचना करेंगे खानों में तो उसका अनुपात क्या रहेगा? जो उसकी ऊंचाई रहेगी वो तो सात खाना ही रहेगा, किंतु जब यम को लिखेंगे, यम और डब्ल्यू ये पांच खानों में बनता है, ये पाँच हो गया। यू जो बनेगा ये चार खाने में बनेगा, यस बनेगा ये भी चार खाने में, आई जो बनता है वो एक खाने में बनता है और सी चार खाने में बनता है। तो इनको ऐड करेंगे तो पाँच चार नौ चार तेरह चौदह चार अठारह, ये हो गए टोटल अठारह खाने। किंतु जब हम कोई भी दो अक्षर लिखते हैं तो उसके बीच एक खाना जरूर छोड़ते हैं। तो यहाँ पे यम और यू के बीच एक खाना छोड़ेंगे, यू और एस के बीच एक खाना, यस और आई के बीच एक खाना, आई और सी के बीच एक खाना। इस प्रकार टोटल चार खाना ये गैप में छोड़ेंगे। अठारह ये अठारह चार हो गए बाईस, तो जो रेशियो रहेगा वो हो गए बाईस रेशियो सेवन। ये इसका अनुपात रहेगा म्यूजिक की जब हम रचना करेंगे। अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक है मापनी। मापनी से रिलेटेड हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। पहला हमारा क्वेश्चन कह रहा है साधारण मापनी पर कितने प्रकार से माप दिखाए जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये मापनियाँ होती क्या हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, मापनियाँ ये मापनियों के प्रकार हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। सबसे पहले है साधारण मापनी। साधारण मापनी किसे कहते हैं? साधारण मापनी पर केवल दो ही प्रकार के माप दिखाए जा सकते हैं। ऑब्जेक्टिव में आ सकता है कि साधारण मापनी में कितने प्रकार की मापें दिखाई जा सकती हैं, तो राइट आंसर होगा दो मापें। नेक्स्ट है विकर्ण मापनी। विकर्ण मापनी जो होता है इसमें हम तीन मापें दिखा सकते हैं, यानी कि विकर्ण मापनी में तीन प्रकार की मापें दिखा सकते हैं। तुलनात्मक मापनी जो होता है इस मापनी पर दो साधारण मापनियों द्वारा दो वस्तुओं के माप को तुलनात्मक रूप से प्रकट किया जाता है। और जो जीवात्मक मापनी होती है इस मापनी द्वारा अनेक नापों के कोण नापे जा सकते हैं। यदि ऑप्शन में पूछा जाए कि किस मापनी द्वारा हम अनेक नापों के कोण मापे जा सकते हैं तो वो होगी जीवात्मक मापनी। नेक्स्ट है वर्नियर मापनी। इसके द्वारा हम वस्तु के छोटे से छोटे भाग को नापा जा सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इनको ज़रूर याद कर लें। अब चलते हैं क्वेश्चन की ओर। अब आप बता सकते हैं कि साधारण मापनी पर कितने प्रकार के माप दिखाए जा सकते हैं। तो साधारण मापनी पर दो प्रकार के मापें दिखाई जा सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है विकर्ण मापनी पर लगातार कितने माप दिखाए जा सकते हैं। तो विकर्ण मापनी पर हम तीन प्रकार के माप दिखा सकते हैं। जो टू डी जो फिगर होते हैं वो टू डायमेंशनल होते हैं तो उनमें साधारण मापनी के अंतर्गत आएंगे। जो थ्री डी चित्र होते हैं जैसे घन हो गया, घनाभ हो गया, ये सभी विकर्ण मापनी विकर्ण मापनी के अंतर्गत आएंगे। Next question, question number nine कह रहा है निरूपक भिन्न में अंश होता है हर से। निरूपक भिन्न में अंश जो होता है वो हर से हमेशा छोटा होता है। जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ऊपर हमेशा वन रखा जाता है और नीचे जो भी मान होगा, जैसे बीस मान लीजिए, तो जो अंश होगा वो छोटा होगा और हर हमेशा निरूपक भिन्न में बड़ा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निरूपक भिन्न का अंश सदैव रखा जाता है। जो निरूपक भिन्न का अंश रखते हैं वो सदैव हम एक रखते हैं। निरूपक भिन्न होता क्या है इसके बारे में जान लेते हैं।
निरूपक भिन्न जो होता है इसका फार्मूला होता है चित्र की दूरी बटे वस्तु की वास्तविक दूरी, और इसकी जो इकाई होती है वो समान रखी जाती है, अर्थात ये सेंटीमीटर और सेंटीमीटर में होगी या फिर मीटर और मीटर में होगी। निरूपक भिन्न को हम आर एफ भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है विकर्ण मापनी द्वारा निम्नलिखित में से कितने नापें अंकित कर सकते हैं। तो विकर्ण मापनी होता क्या है? जब हम इस प्रकार से विकर्ण मापनी में चित्र बनाते हैं तो इधर कुछ खाने इस प्रकार से बनाते हैं जितना क्वेश्चन में कहता है, इधर जीरो वन टू थ्री और लास्ट में इधर फोर तक जाता है क्वेश्चन के अनुसार, और इधर एक बॉक्स छोड़ देते हैं। इधर जो नीचे रहता है ये हमारा डेसीमीटर दर्शाता है और जो इधर रहता है वो हमारा सेंटीमीटर दर्शाता है, और इधर की जो दूरी होती है वो क्वेश्चन के अनुसार किलोमीटर या फिर मीटर में हो सकता है। तो जो विकर्ण मापनी के नापें होती हैं वो किलोमीटर, मीटर, डेसीमीटर और सेंटीमीटर होती हैं। तो जो इसका राइट आंसर जाएगा वो होगा किलोमीटर, हेक्टोमीटर और डेकामीटर। ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर बारह, चार वर्ग सेंटीमीटर और चौंसठ वर्ग मीटर को प्रदर्शित करता है, इसका निरूपक भिन्न है। सबसे पहले इसकी हम इकाई देखेंगे। यहाँ पे वर्ग सेंटीमीटर दिया हुआ है और इधर वर्ग मीटर, अर्थात ये जो माप है ये क्षेत्रफल में दिया हुआ है। तो इसका पहले हम वर्ग वर्गमूल निकालेंगे तो चार का आएगा दो और इधर चौंसठ का आएगा आठ। अब दो को हम इधर चार से दो का भाग आठ में देंगे तो चार बार जाएगा तो एक बराबर आ जाएगा चार। और ये जो इधर का मान था वो मीटर में दिए था तो इसको सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो फोर इंटू ये हो जाएगा हंड्रेड, यानी कि वन सेंटीमीटर बराबर आ गया चार सौ सेंटीमीटर। तो इसका निरूपक भिन्न हमारा निकल के आएगा वन बराबर हो जाएगा फोर हंड्रेड। तो निरूपक भिन्न निकालेंगे तो वन अपान फोर हंड्रेड, ये हो गया इसका निरूपक भिन्न। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है नौ वर्ग सेंटीमीटर एक चौवालीस वर्ग मीटर का को प्रदर्शित करता है, निरूपक भिन्न होगा। तो इधर भी हमें इकाई जो है ये वर्ग सेंटीमीटर और वर्ग मीटर में दिए है, तो इसका सबसे पहले वर्गमूल निकालेंगे तो नौ का आएगा तीन बराबर एक चौवालीस का करेंगे तो ये आएगा बारह, किंतु ये मीटर में दिए है तो इसको हम सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो सौ का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री बराबर बारह इंटू सौ। तीन से बारह को काटेंगे तो चार आ जाएगा, तो वन इक्वल हो गया फोर हंड्रेड। तो इसका जो निरूपक भिन्न निकल के आएगा वो आएगा एक अपान फोर हंड्रेड। राइट answer हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाँच मीटर को दो सेंटीमीटर से प्रदर्शित करने वाली मापनी का निरूपक भिन्न क्या है? अब इसमें देखिए जो इकाई दिया है वो इधर मीटर और सेंटीमीटर में ही दिया है, जो कि वर्ग में नहीं दिया। तो इसमें जो चेंज करेंगे वो सीधे हो जाएगा दो सेंटीमीटर बराबर पाँच मीटर दिया है तो मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो सौ का गुणा करेंगे। अब दो को यहाँ सौ में भाग करेंगे तो ये आ जाएगा पचास, तो एक सेंटीमीटर बराबर आ गया पाँच इंटू पचास यानी कि ढाई सौ सेंटीमीटर। तो इसका जो निरूपक भिन्न निकालेंगे वो हो जाएगा एक बराबर ढाई सौ, तो निरूपक भिन्न एक बटा ढाई सौ, ये हो गया इसका निरूपक भिन्न। राइट answer इसका हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निरूपक भिन्न की इकाई होती है। Option A metre, option B kilometre, option C नहीं होती है, ऑप्शन डी मिलीमीटर। तो जो निरूपक भिन्न होती है इसकी कोई भी इकाई नहीं होती है। राइट answer जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है समपरिमाण मापनी बनाने में प्रयुक्त तीनों रेखाओं का कोण क्या होगा? तो जब भी हम समपरिमाण मापनी बनाएंगे तो जो कोण जाएगा वो जाएगा टोटल जाएगा 180 डिग्री का। तो इन सबको ऐड करेंगे तो जो 180 डिग्री बनेगा वो 30, 60 और 90, इससे हमें 180 डिग्री प्राप्त हो रहा है। तो राइट answer हो जाएगा option number D. Next question, पाँच सेंटीमीटर बराबर तीन मीटर प्रदर्शित करने वाली विकर्ण मापनी का निरूपक भिन्न क्या है? पाँच सेंटीमीटर, तो ये पाँच बराबर हो जाएगा तीन, ये मीटर में दिए तो इसको हम सेंटीमीटर में चेंज करने के लिए सौ का गुणा करेंगे। उसके बाद पाँच को इधर भाग करेंगे सौ में तो आएगा बीस, और तीन गुणे बीस हो जाएगा साठ, तो इधर आ जाएगा एक बराबर साठ, निरूपक भिन्न आएगा एक बटा साठ। राइट answer जाएगा option number C. Next question, question number अठारह कह रहा है एक मीटर बराबर ढाई सेंटीमीटर प्रदर्शित करने वाली विकर्ण मापनी के निरूपक भिन्न क्या होगा? ये दिए है ढाई सेंटीमीटर बराबर एक मीटर, मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करने के लिए हम इधर सौ का गुणा करेंगे। अब इधर ये है ढाई, इधर है सौ, दशमलव हटाएंगे, इधर एक जीरो और बढ़ जाएगा, ये आ जाएगा पच्चीस बराबर एक हज़ार। पच्चीस का भाग एक हज़ार में देंगे तो ये चालीस बार जाएगा, तो जो होगा एक बराबर ये हो जाएगा चालीस के, तो जो हमारा निरूपक भिन्न निकल के आएगा वो आएगा एक बटा चालीस। इसका राइट answer जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक बटा चालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल और दीर्घवृत्त। नेक्स्ट टॉपिक है क्षेत्रफल और दीर्घवृत्त। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है, एक आकृति के बराबर दूसरी आकृति बनाने का अर्थ है दूसरी आकृति का क्षेत्रफल में समान बनाना, असमान बनाना, आधा बनाना या दोगुना बनाना। जब हम कोई भी एक आकृति के बराबर दूसरी आकृति बनाएंगे तो जो उसका क्षेत्रफल रखेंगे वो समान बनाएंगे। जैसे एक त्रिभुज ले लीजिए, ये एक त्रिभुज है, जब इसकी आकृति के बराबर दूसरा हमें त्रिभुज बनाना है तो क्षेत्रफल जो रहेगा वो दोनों का क्या रहेगा, बराबर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समकोण त्रिभुज के समकोण बनाने वाली भुजाओं पर बने वर्गों का योग क्षेत्रफल में क्षेत्रफल में विकर्ण पर बने वर्ग का कितना भाग होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन आ असमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी अर्धवृत्त के व्यास को आधार मानकर और उसकी परत पर कहीं भी एक बिंदु से आधार सिरे पर मिलाने पर जो त्रिभुज बनेगा उसका शीर्ष कोण क्या होगा? तो जब हम जब हम इस प्रकार से एक हम अर्धवृत्त बनाएंगे तो अर्धवृत्त पे कह रहा है कि व्यास को आधार मानकर, ये हो गया इसका व्यास, ये व्यास है, व्यास को आधार मानकर उसकी परिधि पर कहीं भी एक बिंदु से आधार सिरों पर मिलाने वाला त्रिभुज, यानी कि कहीं भी यदि ऊपर एक त्रिभुज इस प्रकार से बनाएं तो जो इसका ये कोण निकलेगा ये कितना होगा। तो अर्धवृत्त पर बना कोण जो होता है हमेशा समकोण यथा नब्बे डिग्री का होता है। कहीं भी चित्र इस प्रकार से बन रहा हो, ये अर्धवृत्त हो गया, यदि त्रिभुज ऐसे भी बन रहा है तो जो इसका कोण जाएगा ये हमेशा नब्बे डिग्री ही रहता है। तो जो इसका राइट आंसर आएगा वो होगा ऑप्शन सी, नब्बे डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी आयत के बराबर एक वर्ग बनाने के लिए आयत की लंबी तथा छोटी भुजाओं का कौन सा अनुपात ज्ञात करते हैं? तो जब हम आयत के बराबर एक वर्ग बनाते हैं तो जो लंबी और छोटी भुजा का अनुपात होता है वो उसका मध्य अनुपात होता है। राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो वृत्तों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर एक वृत्त बनाने के लिए कौन से त्रिभुज का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए समबाहु त्रिभुज, ऑप्शन बी विषमबाहु त्रिभुज, ऑप्शन सी समद्विबाहु त्रिभुज, ऑप्शन डी समकोण त्रिभुज। तो जब दो वृत्तों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर एक वृत्त बनाते हैं तो उसमें हम समकोण त्रिभुज का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल उसके आधार और ऊंचाई के गुणनफल का कितना भाग होता है? ऑप्शन ए समान, ऑप्शन बी आधा, ऑप्शन सी दुगना और ऑप्शन डी चौथाई। तो जो त्रिभुज का हमारा सूत्र होता है वो होता है एक बटा दो इंटू आधार गुणे ऊंचाई। तो जो आधार और ऊंचाई का जो क्षेत्रफल होता है वो कितना होता है? आधा होता है, एक बटा दो होता है। तो जो इसका राइट आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, आधा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी आयत के बराबर त्रिभुज बनाते समय यदि त्रिभुज का आधार आयत के आधार के बराबर रखा जाए तो उसकी ऊंचाई से कितना गुना होगा? जब हम मान लीजिए ये एक आयत है और इसी के आयत के जो ये है, इसी के आधार त्रिभुज का आधार मानकर इसमें एक हम चित्र इस प्रकार से बनाएंगे तो जो चित्र बनेगा इसकी जो ऊंचाई रहेगी वो इससे आयत से दोगुनी रहेगी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा दोगुना। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीर्घवृत्त में कितनी नाभियाँ होती हैं? तो दीर्घवृत्त से रिलेटेड सभी क्वेश्चन आप इस फिगर में देख लीजिए। दीर्घवृत्त, दीर्घवृत्त में हमेशा दो नाभियाँ होती हैं। दीर्घ अक्ष किसे कहते हैं? दोनों नाभियों से होकर जाने वाली रेखा जो वक्र पर समाप्त होती है दीर्घ अक्ष कहते हैं। और लघु अक्ष किसे कहते हैं? दीर्घ अक्ष के लंब अर्धक रेखा जिसके दोनों सिरे पर वक्र मिले लघु अक्ष कहते हैं। स्पर्श रेखा, जो रेखा दीर्घवृत्त के वक्र को किसी बिंदु पर स्पर्श करे स्पर्श रेखा कहलाती है। जो अभिलंब होती है वो रेखा स्पर्श। इसमें जो ये एन वन से एन टू तक है इसे नाभियाँ बोलते हैं। इसमें नाभियों की संख्या होती है दो। ये जो इसकी क्षैतिज रेखा है ये इसकी दीर्घ अक्ष कहलाती है और इसकी जो ये लंबवत रेखा है इसे हम लघु अक्ष कहते हैं। दीर्घवृत्त पे जो ये स्पर्श रेखा खींची जाती है इसे हम स्पर्श रेखा कहते हैं और स्पर्श रेखा पर जब लंब होता है कोई तो उसे हम अभिलंब कहते हैं। ये स्पर्श रेखा कहीं भी हो सकती है इस प्रकार से, और इस स्पर्श रेखा पर यदि हम लंब डालें ऐसे तो उसे हम अभिलंब कहेंगे। आप ये सभी दीर्घवृत्त से संबंधित जानकारियाँ हो गई, आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो हमारा क्वेश्चन था दीर्घवृत्त में कितनी नाभियाँ होती हैं, तो इसका राइट आंसर है आ दो, दीर्घवृत्त में दो नाभियाँ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है स्पर्श रेखा दीर्घवृत्त में किसे स्पर्श करती है? लघु अक्ष को, दीर्घ अक्ष को, वक्र को, नाभि को। तो जो स्पर्श रेखा होती है वो दीर्घवृत्त में वक्र को स्पर्श करती है। अभी आपने फिगर में देखा जब इस प्रकार से फिगर बना था तो जो स्पर्श रेखा ऐसे खींची थी, ये स्पर्श रेखा है तो ये हमारा वक्र बन रहा है। तो जो स्पर्श रेखा स्पर्श करती है वो वक्र पे स्पर्श करती है और जब हम स्पर्श रेखा पर इस प्रकार से लंब डालते हैं तो उसे हम अभिलंब कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब हमारा टॉपिक है रचनात्मक ठोस ज्यामिति, इससे रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे। प्रश्न नंबर 28 कह रहा है निम्न में से किस ठोस में आयताकार फलक होते हैं? ऑप्शन ए घन, ऑप्शन बी शंकु, ऑप्शन सा समपार्श्व, ऑप्शन द सूची स्तंभ। सबसे पहले हम समपार्श्व, सूची स्तंभ, शंकु इनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे फिगर के माध्यम से।
फिगर में आप देख सकते हैं घन। घन किसे कहते हैं? घन वह आकृति है जिसमें छह वर्गाकार फलक होते हैं। ये सब फलक बराबर होते हैं, अर्थात घन के जो फलक होंगे वो हमेशा वर्गाकार ही होंगे। और इसमें जो शीर्ष होंगे, शीर्ष की संख्या, घन में शीर्ष की संख्या होती है आठ, फलक हो गए छः, और किनारे जो होते हैं, किनारे होते हैं बारह। ये हमेशा याद रखना। और घन की जो आकृति होगी वो होगी वर्गाकार। और जो घनाभ होता है, घनाभ की आकृति जो होती है वो होती है आयताकार। घनाभ की आकृति होगी आयताकार और घन की आकृति होगी वर्गाकार। अब जानते हैं संपार्श्व किसे कहते हैं। संपार्श्व में दो सम्मुख फलक होते हैं। संपार्श्व के जो सिरे कहलाते हैं, जो इसके सम्मुख फलक, ये ऊपरी सिरा हो गया, ये निचली सिरा, ये दो सम्मुख फलक हो गए जिसे हम संपार्श्व के सिरे कहते हैं, जो कि हमेशा समांतर व समरूप होंगे। अर्थात जैसा हमारा ये ऊपरी सिरा होगा वैसे ही नीची सिरा होगा। जैसे इसमें ये वर्ग बना हुआ है ऊपर, तो नीचे भी ये देखिए वर्ग ही बना हुआ है। ये आप देख सकते हैं, ये वर्ग की आकृति बनी हुई है। तथा चारों ओर बराबर आयत होते हैं। संपार्श्व में जो भी चित्र बनेगा वो हमेशा आयताकार ही बनेगा। कोई भी आप चित्र देख लीजिए, सब में देखिए इसमें आयत ही बन रहे हैं। तो इसके जो आकृति होगी संपार्श्व की वो आयताकार होती है। तथा संपार्श्व का नाम उसके सिरे की आकृति के अनुसार होता है, अर्थात इसका जो ऊपरी या निचली सिरा जो इस आकृति का होगा उसे वही संपार्श्व बोला जाएगा। जैसे इसे देख सकते हैं, ये खंडभुजाकार है तो इसे हम, सॉरी, ये पंचभुजाकार है, इसमें पंचभुजाएं हैं तो इसे हम पंचभुजा, पंचभुजाकार संपार्श्व बोलेंगे। ये, ये वर्गाकार है तो इसे हम वर्गाकार संपार्श्व बोलेंगे। ये त्रिभुज का आकार के बना हुआ है तो इसे हम त्रिभुजाकार संपार्श्व बोलेंगे। अर्थात जैसे इसका ऊपरा, ऊपरी और निचली सिरा होगा उसे वही संपार्श्व कहेंगे। एक बार और रिपीट कर लेते हैं। जो हमारा संपार्श्व होता है इसमें दो सम्मुख फलक होते हैं। इसका जो संपार्श्व का नाम कहते हैं, नाम रखा जाता है वो उसके फलक के अनुसार ही रखा जाता है। जैसे ऊपरी सिरा होगा उसी प्रकार से उसका नाम रखे जाएंगे। और इसकी जो आकृति होती है वो हमेशा आयताकार होती है। अब चलते हैं सूची स्तंभ की ओर। सूची स्तंभ क्या है? सूची स्तंभ इस घनाकृति में आधार का फलक त्रिभुजाकार होगा और वर्गाकार होता है, परंतु इसका दूसरा सिरा एक नोक होता है। अर्थात इसका जो एक सिरा होगा ये त्रिभुजाकार होगा या फिर वर्गाकार होगा, और जो एक सिरा <coughs> दूसरा सिरा होगा वो हमेशा नोक ही होता है। इसकी जो आकृति होती है वो हमेशा त्रिभुजाकार ही बनेगा। सूची स्तंभ की आकृति त्रिभुजाकार रहती है, किसी भी आप फिगर में देख सकते हैं। इसकी जो नोक होती है उसे हम शिरोबिंदु कहते हैं। सूची स्तंभ के जो चित्र में नोक बनती है उसे हम शिरोबिंदु कहते हैं। इसका जो नाम रखा जाता है उसके आधार के अनुसार रखा जाता है, अर्थात इसका जो जिस प्रकार से इसके ये निचली सिरा आधार होगा उसका वही नाम रखा जाएगा। जैसे आप इसमें त्रिभुज देख रहे हैं तो इसे हम कहेंगे त्रिभुजाकार सूची स्तंभ। इसमें पंचभुजाकार ये बना हुआ है तो इसे कहेंगे पंचभुजाकार सूची स्तंभ। इसमें वर्ग बना हुआ है ये देखिए आधार में, तो इसे हम कहेंगे वर्गाकार सूची स्तंभ। ये हो गए सूची स्तंभ से रिलेटेड जानकारी। नेक्स्ट हमारा है बेलन। जब हम किसी आयत को, आयत के एक भुजा को घुमाएंगे तो उससे जो बनता है उसे हम बेलन कहते हैं। अर्थात बेलन के हम एक सिरे को यदि पकड़ के घुमाएं तो उसे हम बेलन प्राप्त करेंगे। ये आयत बना हुआ है, आयत के एक भुजा को हम इस प्रकार से घुमाएं तो इससे हमें बेलन प्राप्त हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बेलन जो है वो आयत की एक भुजा को घुमाने से बनता है। शंकु जो होता है ये समकोण त्रिभुज की एक भुजा को घुमाने से बनता है शंकु। गोला, गोला जो होता है ये घनाकृति तथा एक अर्धवृत्त द्वारा उसके व्यास पर परिक्रमा करने से बनती है। यदि हम अर्धवृत्त को, अर्धवृत्त के व्यास को परिक्रमा, परिक्रमा कराएं यानी घुमाएं तो उससे हमें गोला प्राप्त होगा। ये हो गई कुछ जानकारी। अब पढ़ते बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। ये हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है रचनात्मक ठोस ज्यामिति से, किसी ठोस में आयताकार फलक होते हैं, घन में, शंकु में, संपार्श्व में, सूची स्तंभ में। तो जो आयताकार फलक होते हैं वो होते हैं संपार्श्व में। संपार्श्व में आयताकार फलक होते हैं, सूची स्तंभ में त्रिभुजाकार फलक होते हैं और घन में जो होते हैं ये वर्गाकार फलक होते हैं। घनाभ जो होता है उसमें आयताकार फलक होंगे और शंकु में जो होता है इसका शंकु इस प्रकार से बनता है, तो जो नीचे रहता है ये वृत्ताकार रहता है और ऊपरी ये त्रिभुजाकार रहेगा। नेक्स्ट है, यदि आधार एचपी के समांतर है तो किसी पंचभुजाकार प्रिज्म संपार्श्व का अनुक्षेप होगा। यदि आधार एचपी के समांतर है तो पंचभुजाकार का जो संपा अनुविक्षेप होगा वो समपंचभुजाकार ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक घन के कितने फलक होते हैं?
ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी छः, ऑप्शन सी आठ या ऑप्शन डी बारह। तो घन के कितने फलक होते हैं? घन के छः फलक होते हैं और इसके जो शीर्ष होते हैं, शीर्ष की संख्या होती है आठ और किनारों की संख्या होती है बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन, घन का प्रत्येक फलक किस आकार का होता है? ऑप्शन ए आयताकार, ऑप्शन बी समकोण त्रिभुज, ऑप्शन सी वर्गाकार, ऑप्शन डी गोलाकार। अभी हमने ऊपर क्वेश्चन ऊपर ऑप्शन बताया था कि घन का जो प्रत्येक फलक होता है वो वर्गाकार होता है, जो घनाभ होता है उसका प्रत्येक फलक आयताकार होता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस कह रहा है त्रिभुजाकार संपार्श्व में कितने पार्श्व होते हैं? ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी दो, ऑप्शन डी पाँच। जो त्रिभुजाकार संपार्श्व होता है इसमें तीन पार्श्व होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी संपार्श्व का पार्श्व किस आकार का होता है? जो संपार्श्व होगा चित्र हमेशा आयताकार बनता है। आप संपार्श्व और जो सूची स्तंभ पढ़ाया है उसमें आप चित्र के माध्यम से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है त्रिभुजाकार संपार्श्व के सिरे का आकार क्या है? त्रिभुजाकार जो संपार्श्व होगा उसके सिरे का आकार भी त्रिभुजाकार ही होगा। राइट आंसर है ऑप्शन आ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से ठोस में त्रिभुजाकार फलक होते हैं? सूची स्तंभ, शंकु, गोला, घन। जो त्रिभुजाकार फलक होते हैं वो सूची स्तंभ में होते हैं। राइट आंसर है ऑप्शन आ। घन में वर्गाकार फलक मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी शंकु का आधार किस आकार का होता है? ऑप्शन आ वर्गाकार, ऑप्शन बी त्रिभुजाकार, ऑप्शन सी वृत्ताकार या इनमें से कोई नहीं। जो शंकु का आधार होता है वो वृत्ताकार होता है। शंकु इस प्रकार से शंकु बनता है। ये शंकु का चित्र है, इसका ये आधार है। आधार जो होता है इसका ये ये आधार हो गया, ये वर्गाकार है और ऊपरी जो सिरा हो गया ये त्रिभुजाकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये यदि बेलन एक सिरा वृत्ताकार है तो दूसरा सिरा होगा। बेलन का एक सिरा यदि वृत्ताकार है तो उसका दूसरा सिरा भी वृत्ताकार ही होगा। बेलन आप देख सकते हैं इस प्रकार से बेलन बनता है, इसका एक सिरा इस प्रकार से वृत्ताकार होगा और दूसरा सिरा भी इस प्रकार से वृत्ताकार होता है। ये बेलन का चित्र हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पंचभुजाकार सूची स्तंभ में कुल कितने त्रिभुजाकार पार्श्व होंगे? ऑप्शन छः, ऑप्शन ए छः, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी पाँच या ऑप्शन डी चार। तो जो पंचभुजाकार सूची स्तंभ में त्रिभुजाकार पार्श्व होते हैं उनकी संख्या होती है पाँच। आप चित्र में देख सकते हैं। ये आकृति पंचभुजाकार की है। इसमें।
सॉरी ये नहीं है, ये षटभुजाकार की है। जो पंचभुजाकार की आकृति है वो ये बनी हुई है। देखिए one two three four five, ये पंचभुजाकार की आकृति बनी हुई है। इसमें इसमें त्रिभुज, त्रिभुजों की संख्या पूछी थी, ये देखिए हो गई एक, ये दो, ये तीन, ये चार, और एक जो त्रिभुज होता है ये सामने की तरफ रहता है, ये पांच हो जाते हैं त्रिभुजों की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतालीस कह रहा है किसी गोले का उत्क्षेप व अनुक्षेप क्या होता है। किसी गोले का उत्क्षेप व अनुक्षेप क्या होता है। ऑप्शन ए आयत बटे वर्ग, ऑप्शन बी वृत्त बटे वृत्त, ऑप्शन सी वृत्त बटे त्रिभुज, ऑप्शन डी वृत्त बटे वर्ग। तो जो गोले का उत्क्षेप व अनुक्षेप होता है वो होता है वृत्त बटे वृत्त। ये उत्क्षेप और अनुक्षेप क्या होता है इसके बारे में थोड़ा जानेंगे। अनुक्षेप, अनुक्षेप को इंग्लिश में प्लान कहते हैं, यानी किसी घनाकृति को ऊपर से देखने में क्षैतिज समतल पर प्रदर्शित आकृति उस घनाकृति को उपक्रम या अनुक्षेप कहलाती है। यानी कि जब हम किसी चीज़ को देखेंगे तो जो उसका ऊपर ऊपर से देखने पर क्षैतिज समतल पर जो चित्र दिखाई देगा उसे अनुक्षेप कहते हैं। जैसे ये जो इसका निचली सिरा है इसे हम अनुक्षेप कहेंगे। ये मान लीजिए ये वर्ग बना हुआ है, वर्ग का जो अनुक्षेप ऊपर से देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से बन के आएगा। उत्क्षेप, उत्क्षेप को इंग्लिश में एलिवेशन कहते हैं। यदि किसी घनाकृति को ठीक सामने से देखें तो ऊर्ध्वाधर समतल पर प्रदर्शित आकृति घनाकृति उत्क्षेप कहलाती है। जब हम इस प्रकार से ये सामने से देखेंगे तो ये जो आकृति वर्गाकार दिख रही है इसे हम उत्क्षेप कहेंगे। जो ये सामने ठीक सामने से देखने पर जो चित्र दिखाई देता है उसे उत्क्षेप, और ऊपर से जब चित्र देखते हैं तो उसे हम अनुक्षेप कहते हैं। इसके बारे में जो क्षैतिज समतल पर हमेशा बनता है उसे हम अनुक्षेप कहते हैं, और जो ऊर्ध्वाधर समतल पर बनेगा उसे हम उत्क्षेप कहेंगे। इंपॉर्टेंट है, हर बार परीक्षा में पूछा जाता है कि क्षैतिज समतल पर बना जो आकृति होगी उस उसे हम अनुक्षेप कहेंगे, और जो ऊर्ध्वाधर समतल पर प्रदर्शित आकृति दिख रही होगी उसे उत्क्षेप कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर चालीस कह रहा है क्षैतिज समतल पर अपने सिरे पर खड़े बेलन का उत्क्षेप कैसे दिखाई देगा। ऑप्शन ए वृत्ताकार, ऑप्शन बी वर्गाकार, ऑप्शन सी आयताकार, ऑप्शन डी त्रिभुजाकार। तो क्षैतिज समतल पर खड़े खड़े बेलन का उत्क्षेप, उत्क्षेप जो होता है उसका ये ऊपरी भाग होता है, अर्थात जो हम ठीक सामने से देखते हैं तो जो हम जब हम बेलन इस प्रकार से बनाएंगे तो इसका ये निचले भाग हो गया जो कि वृत्ताकार रहता है, और जब हम इस प्रकार से सामने से देखेंगे तो इसको इस प्रकार से दिखाई देगा। दूसरे कलर से देख लीजिए, ये सामने से दिखी आकृति दिखेगी जो कि आयताकार दिखेगी, तो इसका जो उत्क्षेप होगा वो हमारा आयताकार रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन।
यदि एक त्रिभुजाकार संपार्श्व अपने सिरे पर क्षैतिज समतल पर खड़ा है तथा सिरे की एक भुजा ऊर्ध्वाधर समतल के समांतर है तो उसका अनुक्षेप होगा। ऑप्शन ए त्रिभुजाकार, ऑप्शन बी वर्गाकार, ऑप्शन सी आयताकार या इनमें से कोई नहीं। तो जो संपार्श्व अपने सिरे पर क्षैतिज समतल खड़ा है तो सिरे की भुजा ऊर्ध्वाधर समतल के समांतर है तो उसका जो अनुक्षेप बनेगा वो त्रिभुजाकार ही बनेगा। इस प्रकार से यदि बन त्रिभुज बना हुआ है, इसका अनुक्षेप हम निकालेंगे। ये त्रिभुज हमारा बना हुआ है, यदि इसका अनुक्षेप निकालेंगे तो नीचे की तरफ ये इस प्रकार से बन के आएगा, जो कि त्रिभुजाकार ही हमें दिखाई देगा। जो इसका निचली सिरा ये बन के आएगा, ये अनुक्षेप बन के आएगा, ये भी त्रिभुजाकार रहेगा। ऊपरी सिरा को उत्क्षेप कहेंगे और निचली सिरा को अनुक्षेप कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, शंकु तथा बेलन का पार्श्व किस आकार का होता है? ऑप्शन ए आयताकार, ऑप्शन बी वृत्ताकार, ऑप्शन सी वक्राकार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जो शंकु और बेलन का पार्श्व होता है वो ऑप्शन सा वक्राकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है घन में कितने कोर होते हैं? ऑप्शन आ आठ, ऑप्शन ब बारह, ऑप्शन सा दस, ऑप्शन सा सोलह। तो जो कोर या किनारे होते हैं ये बारह होते हैं और जो शीर्ष की संख्या होती है, शीर्ष होते हैं आठ और फलक की संख्या होती है छः। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस ठोस में त्रिभुजाकार फलक होते हैं? घन में, शंकु में, पिरामिड में, प्रिज्म में। जो त्रिभुजाकार फलक होते हैं वो पिरामिड में होते हैं। फिगर के माध्यम से आप देख सकते हैं। ये आप पिरामिड का चित्र देख रहे हैं, इसमें जो ये बने हुए हैं इनकी जो आकृति है वो त्रिभुजाकार बने हुए हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं, ये पिरामिड की जो आकृति ये बनी हुई है ये त्रिभुजाकार बनी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वर्गाकार प्रिज्म में कितने आयताकार फलक होते हैं? ऑप्शन आ तीन, ऑप्शन बा दो, ऑप्शन सा चार या ऑप्शन डा पाँच। जो वर्गाकार प्रिज्म होता है उसमें आयताकार फलक होते हैं चार। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्गाकार प्रिज्म की भुजा बराबर ए तथा ऊंचाई बराबर बी है, उसके किसी एक आयताकार फलक का परिमाप क्या होगा? Option A two A B, option B A B, option C two A plus B या option D A square plus B square. तो जो आयत आयत होता है इसका परिमाप होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। यहाँ पे लंबाई को इस, इन्होंने ए माना है और चौड़ाई को बी माना है, अर्थात इसका जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा T two into A plus B. Next question है, खटभुजाकार संपार्श्व में कुल कितने आयताकार फलक होते हैं? ऑप्शन आ आठ, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी छः, ऑप्शन डी चार।
जो खटभुजाकार संपार्श्व में आयताकार फलक होते हैं उनकी संख्या होती है ऑप्शन नंबर सी अर्थात छः। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वर्गाकार प्रिज्म संपार्श्व का अनुक्षेप उत्क्षेप क्या होगा जबकि प्रिज्म अपने आधार पर खड़ा है? ऑप्शन ए वर्ग बटे त्रिभुज, ऑप्शन बी वर्ग बटे आयत, ऑप्शन सी कह रहा है वर्ग बटे वृत्त, ऑप्शन डी त्रिभुज बटे आयत। तो जो इसका अनुक्षेप उत्क्षेप बनेगा वो बनेगा वर्ग बटे आयत। राइट आंसर है option number B. Next question, वह कौन सा तल है जिस पर अनुक्षेप बनाया जाता है? धरातल, ऊर्ध्वाधर, क्षैतिज, चित्रतल। जो अनुक्षेप बनाया जाता है ये ऊर्ध्वाधर समतल पर बनाया जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बा। और जो उत्क्षेप बनता है वो क्षैतिज समतल पर बनता है। उत्क्षेप बनेगा क्षैतिज समतल पर और अनुक्षेप बनता है ऊर्ध्वाधर समतल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वर्गाकार प्रिज्म का अनुक्षेप शीर्ष दृश्य क्या होगा जबकि प्रिज्म आधार पर खड़ा है? ऑप्शन है वृत्त, ऑप्शन बी वर्ग, ऑप्शन सी आयत, ऑप्शन डी त्रिभुज। वर्गाकार प्रिज्म का अनुक्षेप अनुक्षेप जो बनेगा वो बनेगा आयत का आकार का। आप ये चित्र में देख सकते हैं ये वर्ग बना हुआ है, वर्ग का अनुक्षेप जो बन रहा है ये हमारा आयताकार बन रहा है, तो वर्ग का अनुक्षेप बनता है आयताकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा सममित चित्रण। प्रश्न नंबर इक्यावन है, किसी भी सममिति दृश्य में एक साथ कितनी विमाएं मिलती हैं? ऑप्शन आ दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी पाँच। तो जो सममित दृश्य होता है उसमें जो विमाएं मिलती हैं तीन विमाएं मिलती हैं, अर्थात इस प्रकार से एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष, ये तीन विमाएं मिलती हैं, यानी थ्री डायमेंशनल होता है चित्र हमारा। सममित चित्र जब भी आप बनाएंगे आपको ए बनाने को आएगा तो ये थ्री डी में आपको बनाना पड़ेगा इस प्रकार से कुछ, इस प्रकार से जब आप बनाएंगे इसको तो ये हमारा थ्री डी में बन के तैयार होगा। इसमें छोटा सा चित्र बना रहे हैं थ्री डी में और इसको हम कलर कर देंगे। ये इस प्रकार से ये हमारा ए बन के तैयार हो गया। थ्री डी होता है इसलिए इसकी जो विमाएँ होंगी वो ती, तीन होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सममित विक्षेप चित्रण में किस कोण का प्रयोग करते हैं? सममित विक्षेप चित्रण में हम 30 डिग्री अंश का कोण का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मकान बनवाने में प्रयुक्त एक साधारण ईंट का सम्मुख दृश्य क्या होगा? ऑप्शन ए वर्ग, ऑप्शन बी आयत, ऑप्शन सी समलंब, ऑप्शन डी सम अष्टभुज। ये जो ईंट होती है इसके जब सम्मुख दृश्य देखेंगे तो ईंट का सम्मुख दृश्य आयत के आकार का दिखेगा, इसलिए राइट आंसर होगा option number B. Next question, सममित चित्र में छिपे हुए पार्श्व में कौन सी रेखाएँ रेखा द्वारा दिखाना चाहिए? हल्की सपाट, हल्की बिंदुदार, गहरे बिंदुदार, मोटी। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गहरी बिंदुदार। जब भी हम रेखाएँ दिखाएँगे तो उसे हम गहरी बिंदुदार से दिखाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सममित चित्रण में वस्तु का प्रत्येक माप निर्दिष्ट माप के अनुसार कैसा होता है? सममित चित्र जब भी ये, जब हम ए बी सी डी इस प्रकार से इसमें सममित चित्र बनाएँगे तो इसकी जो प्रत्येक काट इस प्रकार से होती है, ये ये हमेशा बराबर होती है, प्रत्येक काट बराबर रहेगी। तो जो इसका राइट आंसर जाएगा वो जाएगा option number C. Next question है, सममित चित्रण में एक घन के तीनों किनारे जो एक ठोस समकोण बनाते हैं एक दूसरे को के साथ कितने अंश का कोण बनाते हैं? ऑप्शन आ 110 अंश, ऑप्शन बी 120, ऑप्शन सी 180, ऑप्शन डी 130। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बीस, 120 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, सममित सेमी शुद्ध सेमी से होता है। ऑप्शन ए छोटा, ऑप्शन बी बड़ा, ऑप्शन सी समान या इनमें से कोई नहीं। जो सममित सेमी होता है वो शुद्ध सेमी से हमेशा छोटा होता है। इस प्रकार से जब आप थ्री डी में चित्र बनाते हैं तिरछी अक्षर में, तो एक इस प्रकार से तीस डिग्री जाता है, एक ये पैंतालीस डिग्री जाता है। तो ये जो होता है ये शुद्ध सेमी होता है और ये सममित होता है जो तीस डिग्री में जाता है, इसे हम हमेशा छोटा रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि सममित चित्रण में एक संदूक के आधार की लंबाई छः इंच है तो उसके ढक्कन की लंबाई कितनी होगी? ऑप्शन ए सात inch, option B nine inch, option C छः इंच या इनमें से कोई नहीं। जो सममित चित्र में एक संदूक आधार की लंबाई होती है वो ढक्कन की लंबाई के बराबर होगी, अर्थात छः इंच की होगी। अभी हमने ये ऊपर क्वेश्चन किया था ये वाला कि सममित चित्रण में वस्तु की प्रत्येक माप की जो निर्दिष्ट माप होती है वो हमेशा कैसी होती है? बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनसठ है, यदि लकड़ी के ब्लॉक अक्षर एल की ऊंचाई सात सेंटीमीटर, चौड़ाई चार और मोटाई एक है तो लकड़ी के डंडों की काट क्या होगी? ऑप्शन ए दो सेंटीमीटर वर्ग, ऑप्शन बी एक सेंटीमीटर वर्ग, ऑप्शन सी डेढ़ सेंटीमीटर वर्ग या इनमें से कोई नहीं। जो लकड़ी की काट होगी वो एक सेंटीमीटर वर्ग में होगी। इस प्रकार से जब हम चित्र बनाते हैं तो जो हम काट इस प्रकार से रखते हैं ये हम वह एक वर्ग सेंटीमीटर का रखते हैं प्रत्येक ये नाप बराबर बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन, सममित चित्र बनाने से पूर्व कौन सी रेखा पहले खींचते हैं? ऑप्शन ए आधार क्षैतिज रेखा, ऑप्शन बी लंब रेखा, ऑप्शन सी 45 डिग्री रेखा या ऑप्शन डी 30 रेखा रेखा। जब हम सममित चित्र बनाते हैं तो सबसे पहले इस प्रकार से नीचे लाइन खींचते हैं जिसे हम क्षैतिज रेखा बोलते हैं, क्षैतिज या आधार रेखा बोलते हैं। उसके बाद हम एक लंब इस प्रकार से खींचते हैं, लंब के बाद 30 डिग्री की रेखा खींचते हैं, उसके बाद 45 डिग्री की रेखा खींचते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, और आज, आज ये सभी Vidya publication book की सभी objective question सॉल्व करा दिए गए हैं। आप इस वीडियो को एक से दो बार देखें जिससे आपके सभी टॉपिक क्लियर हो जाएं, इनसे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा और आपके 10 नंबर बिल्कुल करेक्ट होंगे एग्जाम में। इस वीडियो को एक या दो बार ज़रूर देखें और कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।